हेलो स्टूडेंट्स, आज चैप्टर 3 में हम पढ़ेंगे capital letters and small letters. अभी ग्रामर का पूरा लगभग 5 चैप्टर कंप्लीट करेंगे, उसके बाद ही हम रीडर पढ़ेंगे, क्योंकि ग्रामर में कुछ बेसिक्स दिया गया है जिससे आपको रीडर समझने में सहायता होगा, है ना, हेल्प हो जाएगा। तो L double O K look, A T A T H E the, L E double T E R S letters, O N on, T H I S this, K E Y B O A R D keyboard, O F of a, C O M P U T E R computer, T H E Y they, A R E R, A double L all, C A P I T A L capital, L E double T E R S letters. Look at the letters on this keyboard. ये जो कीबोर्ड में जो लेटर्स दिया गया है उसको हमें देखना है। ऑफ अ कंप्यूटर, एक कंप्यूटर के कीबोर्ड में जो लेटर्स दिया गया है जैसे R T V Y U, ये सब लेटर्स को हमें देखना है। They all are capital letters. ये पूरे जो जितने भी लेटर्स लिखे गए हैं ये सब कैपिटल लेटर में लिखा गया है ना, अंग्रेजी के बड़े अक्षरों में लिखा गया है। अब N O W now, M A K E make a, K E Y B O A R D keyboard, I N in, S M A double L small, L E double T E R S letters, T H E the, O R D E R order, O F of, L E double T E R S letters, S H O U L D should, B E B T H E the, S A M E same, A S S, A B O V E above. Now make a keyboard in small letters. The order of letters should be the same as above. यहाँ पे हमको एक छोटा लेटर्स वाला जो स्मॉल लेटर वाला जो है कीबोर्ड बनाना है, है ना। जैसे यहाँ पर जो कैपिटल लेटर दिया गया है वैसे ही हमको यहाँ पे स्मॉल लेटर वाला कीबोर्ड बनाना है। जैसे फर्स्ट यहाँ पर दिया गया है क्यू, क्यू का जो है स्मॉल लेटर यहाँ पर दिया गया है। वैसे ही आगे बढ़ेंगे हम, W E R T Y U I O P A S D F G H J K L Z X C V B N M. तो जैसे ऊपर में कैपिटल लेटर लिखा गया है वैसे ही हम सेम यहाँ पर स्मॉल लेटर्स को लिखे हैं। अब फिर बढ़ेंगे आगे।
W E V B E B E G I N begin T H E the N A M E S names of P E O P L E people W I T H with a C A P I T A L capital L E double T E R letter. We begin the names of people with a capital letter. हम किसी भी पीपल, किसी भी पर्सन का हम नाम लिखेंगे तो उसका जो फर्स्ट लेटर होगा वो क्या होगा, कैपिटल लेटर होगा। जैसे यहाँ पर जे ए सी के जैक है ना, ये कैपिटल लेटर दिख रहा है, जो फर्स्ट लेटर है वो क्या है, कैपिटल लेटर है। तो जब हम किसी का भी नाम लिखेंगे तो उसका जो लेटर का, नाम का जो लेटर है वो फर्स्ट लेटर जो है कैपिटल लेटर रहेगा, बड़ा, है ना। W E V B E G I N begin the N A M E S names O F of T H I N G S things W I T H with a S M A double L small L E double T E R letter. We begin the names of things with a small letter. और कोई भी जैसे थिंग्स है, यहाँ पर जैसे बॉल है, डॉल है, बैग है, तो अगर किसी भी थिंग्स का हम नाम लिख रहे हैं तो उसका भले उसका जो फर्स्ट लेटर है वो कैपिटल, सॉरी स्मॉल हो सकता है, है ना। नेम का फर्स्ट लेटर जो है वो कैपिटल रहेगा और कोई भी चीज़ है ना, कोई भी वस्तु जो है उसका फर्स्ट लेटर जो है वो क्या रहेगा, स्मॉल रहेगा, है ना। जैसे ये नेम है जे ए सी के जैक, तो फर्स्ट लेटर क्या है, कैपिटल है, है ना। Jack H A S has a, अब B A double L ball, ball कोई थिंग्स है, वस्तु है, तो उसका जो फर्स्ट लेटर वो क्या है, स्मॉल है। तो वही मैं बताई आपको, जो नेम का फर्स्ट लेटर है वो कैपिटल रहेगा और जो कोई भी थिंग्स है उसका जो फर्स्ट लेटर रहेगा वो भले स्मॉल हो सकता है, है ना। तो Jack has a ball, Jack के पास एक बॉल है। L U C Y Lucy, H A S has a D O double L doll, Lucy has a doll, Lucy के पास एक क्या है, डॉल है। वैसे ही L double O K look, A T at T H E the N A M E S names O N on T H E the T S H I R T H shirts, look at the names on the T shirts. यहाँ पर जो टी शर्ट्स दिया गया है उसमें नाम लिखा है, उसको देखना है, जैसे टॉम, बॉब, रोज, रोजी, डॉली, कपिल, है ना। वैसे ही E A C H each, C H I L D child, H A S has, T H E the, T H I N G things, T H A T that, B E G I N S begins, W I T H with, T H E the, F I R S T first, L E double T E R S letters, O F of, T H E the, C H I L D S childs, N A M E name.
Each child has the things that begins with the first letter of the child's name. यहाँ पे बताया ये है कि जो टी शर्ट जो पहने हैं बच्चे, उसका, उसमें सभी के टी शर्ट के ऊपर नाम लिखा है। तो जो नेम का फ़र्स्ट लेटर है, ये जैसे टी बी आर डी के है ना, जो नेम का फ़र्स्ट लेटर है, उसी फ़र्स्ट लेटर के हिसाब से यहाँ पर कोई थिंग्स दिया गया है है ना। जैसे टी से क्या हो जाएगा ट्राई साइकिल है ना, के से क्या हो जाएगा काइट। तो वैसे ही उसको क्या करना है, मैच करना है है ना। जैसे ये बॉब, बॉब बी से बैग, are से रोज, डी से डॉल, के से काइट, है ना। तो ये जैसे T O M Tom, H A S has a, T R I C Y C L E cycle, Tom has a tricycle. Tom के पास क्या है, एक ट्राई साइकिल है। वैसे ही हमको यहाँ पर जैसे बॉब के पास क्या है, बैग, तो क्या लिखेंगे, बॉब हैज़ अ बैग। वैसे ही इसका इन चार लोगों के पास जो जो चीज़ें हैं उस, उसके हिसाब से वहाँ पे सेंटेंस बनाना है। जैसे टॉम का हो गया, अब बॉब के पास आते हैं ना, तो Bob H A S has a B A G bag, Bob has a bag, Bob के पास एक बैग है। फिर Rosie, Rosie R O S Y Rosie H A S has a R O S E rose, Rosie has a rose, Rosie के पास एक गुलाब है। फिर Dolly, Dolly H A S has a D O double L doll, Dolly has a doll, Dolly के पास एक गुड़िया है। फिर Kapil, K A P I L Kapil H A S has a K I T E kite, Kapil has a kite, Kapil के पास एक काइट है, पतंग है। आज के लिए इतना ही, कल हम फिर बढ़ेंगे आगे, है ना, चैप्टर थ्री में। आज के लिए आपका होमवर्क है जो यहाँ पर दिया गया है ये, है ना, चैप्टर का नाम डालेंगे capital letters and small letters. यहाँ पर कैपिटल लेटर लिखेंगे, उसी के अकॉर्डिंग उसके नीचे स्मॉल लेटर लिखेंगे, है ना, कैपिटल लेटर और स्मॉल लेटर। इतना आपका होमवर्क है। उसके बाद एक होमवर्क और है ए से जेड, यहाँ पर तो आप इसके अकॉर्डिंग लिखोगे, लिखोगे जैसे क्यू दिया है, डब्लू दिया है, वैसे ही इसका स्मॉल लेटर, इसको ये आपका होमवर्क है, इसको कॉपी में करना है। इसके अलावा आपको जो ए से Z A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z है ना? वो कैपिटल लेटर में पूरा ए से जेड तक लिखेंगे और उसके जस्ट नीचे जो है स्मॉल लेटर लिखेंगे। स्मॉल मतलब छोटा A B C D E F G ऐसा करके उसका कैपिटल लेटर के नीचे क्या लिखोगे? स्मॉल लेटर लिखोगे। ये आपका दो होमवर्क है जिसको आपको कंप्लीट करके मेरे पर्सनल नंबर पे आपको सेंड करना है। और याद रहे कि अभी जो है कॉपीज़ बनाओगे वो फेयर कॉपी होगा और फेयर कॉपी में आपको बनाना है है ना? तो आज के लिए इतना ही। Thank you.